नमस्कार दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोग का एक बार फिर स्वागत हैं। दोस्तों हम आपके लिए दिनरात महंत करते हैं। और आपके लिए सटीक जानकारी ले आते हैं। तो दोस्तों वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों आपका एक रुपया भी नहीं लगता है पर आपकी एक लाइक और सब्सक्राइब से मुझे मोटिवेट मिलती हैं। दोस्तों हम आपके लिए सटीक जानकारी लेकर आते हैं। और बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है, दोस्तों तो पूरी जानकारी के लिए पूरी वीडियो देखना दोस्तों आधा अधूरा मत देखना आपके लिए बहुत खास जानकारी हम लेकर आए हैं। आपने कहीं नहीं सुना होगा यहां बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है, दोस्तों तो दोस्तों आपसे प्रार्थना है कि वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब, इस दुनिया में दोस्तों आपके खिलाफ शद्यंत्र रचने वाले, आपके खिलाफ चल चलन आपने वाले अब बहुत आ गए हैं, जी हम तो सही सुना आपने लोगों से आपकी खुश्या हजम नहीं होती, लोगों से आपकी हसी अच्छी नहीं जाती और लोग आपको आगे नहीं बढ़ना देना चाते, इसलिए कुछ लोग आपके खिलाफ चल चलते हैं, कुछ आपको समय रहते पीछा चुडाना है, आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुत बड़े बड़े राज बताने वाला हूँ, सारी बाते सुनने के बाद जानने के बाद आपके भी पैरों के नीचे से जमीन खिसक जाएगी, क्योंकि दोस्तों कुछ ऐसे राज है, जो आप में आज से पहले देखे नहीं होंगे, सुन नहीं होंगे, आप बस थोड़ा समय निकले और वीडियो में अंत तक हमारे साथ बने रहें, मैं आपको सारी महत्वपूर्ण बाते विस्तार से बताऊंगा, सर्वप्रथम वीडियो की शुरुआत करने से पहले जीतने भी माता भद्रकाली हर हर महादेव जरूर लिखें, दोस्तों जिनके सिर पर माता रानी का हाथ होता है, उनकी तरक्की सदैफ होती रहती है, जी हाँ दोस्तों, आने वाले अगले पांच दिनों में कुछ ऐसी एक स्त्री से आपका सामना होने वाला है, जिसे ईश्वर ने स्वयम आ भेजने वाले हैं, ताकि अब आप भी अपने जीवन में खुश हो जाए, क्योंकि आपने बहुत ही दुख सहा है, बहुत ही दर्द सहा है, और आपको बता दे, जैसा कि आप सभी जानते हैं, कि आप अपने दुखों को अपने दिल में छुपे दर्द को किसी के साथ भी सा सुन सकें, जिसे आप अपना समझ के उन्हें सब कुछ बता सकें, आपने पिछले समय में जिसे भी अपना माना है, उनसे बहुत बड़ा धोखा खाया है, जी हाँ, दोस्तों, जिने आपने अपना सब कुछ समझ बैठे थे, वही आपको कुछ भी नहीं समझते थे, कुछ ऐस इसी स्थिती आपके जीवन में आई थी जिसके वज़से आपका लोगों से भरोसा ही उठ गया था। आप किसी को चाहते हुए भी अपने दिल की बातों को नहीं बता सकते हैं। तो ऐसे में ईश्वर आपके दुखों को ही कम करने के लिए आपके जीवन में चल रही परेशा को बताने के लिए अपने दिल में छुपे दर्द और बोज को हलका करने के लिए इस त्री को आपके पास भेजेंगे। दोस्तों सबसे पहले तो हम आपको जानकारी चलिए बता दे ये इस त्री। सिर्फ महिला के साथ साथ पुरुष के भी जीवन में आएंगी जीहा। दोस्तों दोनों ही लोगों के जीवन में इस त्री का सामना होगा। जीहा दोस्तों यह सिर्फ पुरुषों के लिए नहीं है बलकि महिलाओं के लिए भी ये बाते बताई जा रही है। इसलिए आप को बता दे ये स्त्री आपके जीवन को बेरंग से रंगीन करने वाली है जैसे ही स्त्री के कदम आपके जीवन में पढ़ेंगे दोस्तों आपके जीवन में ऐसे ऐसे बड़े चमतकार होंगे ऐसी ऐसी खुशिया आपको मिलेंगी ऐसे ऐसे आपको घटनाए देखने को जो आपको अपने ही आखों पर विश्वास नहीं होंगे। दोस्तों आपका मन इस समय जीस भी बात को लेकर बहुत ही परेशान है आपके। मन में बहुत बड़ा तूफान यदी उठा हुआ है तो उस तूफान को यह स्त्री शांत कर देगी। जी हाँ दोस्तों आखिर कौन है यह स्त्री और आप इन्हें कैसे पहचान सकते हैं। अब हम इसके बारे में बात कर लेते हैं। अभी तक हमने जाना यह स्त्री आपके जीवन में क्या प्रभाव डालेगी। अब हम बात करेंगे कि इसे आपको पहचानना कैसे है और इसका नाम क्या होने वाला है। और ये किस जगा पर मिलेगी लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जो भी प्रभु श्री राम वा संकत मोचन हनुमान जी के सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं। तो वीडियो को प्यारा सा एक लाइक जरूर कर दें। साथ ही आप अपने सच्चे मन रिदय भावना के साथ कमेंट बॉक्स में जय श्री राम संकत मोचन हनुमान जी की जय हो जरूर लिखें। दोस्तों प्रभु श्री राम और संकत मोचन हनुमान जी के आशिरवात से आपकी सभी मनोकावना पूरी होंगी। आपके और आपके पारिवारिक जीवन में जो भी समस्याएं हैं। उन समस्याओं से छुटकारा मिलेगा। परिवार में सुख शान्ती बनी रहेगी तो आप जरूर लिखिए। दोस्तों अपने अपने जीवन में अच्छा और बड़ा दोनों समय देखा है। जब अच्छा समय था तो आपके पास पैसा था। धन दौलत ही एश आराम था। आपके रिष्टेदार आपके आसपास मंदराते रहते थे। लेकिन दोस्तों जैसे ही बुरा समय आता ही पै अपने जीवन काल में कभी किसी को धोखा नहीं दिया, ना कभी किसी के साथ चल कर कर किसी के साथ धोखा कर कर गलत कमाई करी लेकिन इस दुन्या में दोस्तों आपके खिलाफ शद्यंत्र रचने वाले आपके खिलाफ चल चलने वाले अब बहुत आ गए हैं। जी हम तो सही सुना आपने लोगों से आपकी खुशिया हजम नहीं होती, लोगों से आपकी हसी अच्छी नहीं जाती और लोग आपको आगे नहीं बढ़ना देना चाते, इसलिए कुछ लोग आपके खिलाफ चल चलते हैं, कुछ लोग आपके खिलाफ शद्यंत्र बनाते हैं, ऐसे ही बाते सुनने के बाद जानने के बाद आपके भी पैरों के नीचे से जमीन खिसक जाएगी, क्योंकि दोस्तों कुछ ऐसे राज है, जो आपने आज से पहले देखे नहीं होंगे, सुन नहीं होंगे, आप बस थोड़ा समय निकले और विडियो में अंत तक हमारे साथ बने रहे मैं आपको सारी महत्वपूर्ण बाते विस्तार से बताऊंगा, सर्व प्रथम विडियो की शुरुआत करने से पहले जीतने भी माता रानी के सच्चे भक्त है, वह अभी के अभी इस विडियो को लाइक कर दें, साथ ही दोस्तों कमेंट बॉक्स में जाएं और सच्चे मन स जय माता भद्रकाली हर हर महादेव जरूर लिखें, दोस्तों जिनके सिर पर माता रानी का हाथ होता है, उनकी तरक की सदैव होती रहती है, जी हाँ दोस्तों, आने वाले अगले पांच दिनों में कुछ ऐसी एक स्त्री से आपका सामना होने वाला है, जिसे ईश्वर ने स् बहुत ही दुख सहा है, बहुत ही दर्द सहा है, और आपको बता दे, जैसा कि आप सभी जानते हैं, कि आप अपने दुखों को अपने दिल में छुपे दर्द को किसी के साथ भी साजा नहीं कर पाते हैं, जी हाँ, दोस्तों किसी को भी अपने मन में चल रही बातों को बता नहीं पाते हैं, यू कहें तो आपके आसपास कोई ऐसा है ही नहीं जो आपके दुखों को, सुन सकें, जिसे आप अपना समझ के उन्हें सब कुछ बता सके, आपने पिछले समय में जिसे भी अपना माना है, उनसे बहुत बड़ा धोखा खाया है, जी हाँ, दोस्तों, जिने आपने अपना सब कुछ समझ बैठे थे, वही आपको कुछ भी नहीं समझते थे, कुछ ऐसी स्थिती आपके जीवन में आई थी जिसके वज़से आपका लोगों से भरोसा ही उठ गया था, आप किसी को चाहते हुए भी अपने दिल की बातों को नहीं बता सकते हैं, तो ऐस इसे में ईश्वर आपके दुखों को ही कम करने के लिए आपके जीवन में चल रही परेशानियों को बताने के लिए, अपने दिल में छुपे दर्द और बोज को हलका करने के लिए इस त्री को आपके पास भेजेंगे, दोस्तों सबसे पहले तो हम आपको जानकारी चलिए बता दे ये स्त्री, सिर्फ महिला के साथ साथ पुरुष के भी जीवन में आएंगी, जीहा, दोस्तों दोनों ही लोगों के जीवन में इस त्री का सामना होगा, जीहा, दोस्तों यह सिर्फ पुरुषों के लिए नहीं है, बल्कि महिलाओं के लिए भी ये बाते बताई जा प्रक्कार होंगे ऐसी ऐसी खुशियां आपको मिलेंगी ऐसे ऐसे आपको घटनाए देखने को मिलेंगे जो आपको अपने ही आखों पर विश्वास नहीं होंगे दोस्तों आपका मन इस समय जीस भी बात को लेकर बहुत ही परेशान है इन तीन राशी वालों से बच कर रहें मेश राशी बताईए सबसे पहली मेश का नाम मेश है यानि अगर आप मेश राशी के किसी व्यक्ति के साथ किसी भी तरह का व्यवहार रखते हैं या उनके साथ कोई बड़ी चीज कर रही है या उनके साथ घूमने के लिए जाते हैं तो ऐसे में आपको सावधानी बरतनी चाहिए वो इसलिए क्योंकि इस राशी के लोगों की कुम्भ राशी वाले लोग से ज्यादा नहीं मिलते तो ऐसे में कुम्भ राशी के लोगों को इस राशी के लोगों से बच कर ही रहना चाहिए। प्यार और व्यवहार हर चीज में कुंभ राशी से दुश्मनी की तलाश है ये राशी वाले लोग. व्रिशिक राशी इसके बाद हम व्रिशिक राशी वाले लोगों के बारे में बात करते हैं. कुंब राशी के जातकों को इस राशी वाले लोगों से अधिक मित्रता नहीं रखनी चाहिए, यहां तक कि अगर आप इस राशी के किसी व्यक्ति से प्यार करते हैं, तो आप ज्यादा से ज्यादा समय तक प्यार करें, तिक तिक न करें और आपके रिष्टे के भी सभी रास करके किसी को कुछ बताते भी हैं जो लोग आपकी बाते समझ नहीं पाते हैं उल्टे सीधे आपकी बात ओके मतलब निकाल कर फिर आपसे तमाम तरह के फूल जरूर बाते करते हैं जिससे आपका मन और खराब हो जाता है तो दोस्तों हम आपको बता दे कि आने वाले तीन दिन बस इसके लिए आपको करना यहा है कि उस ग्रह दशा को अच्छी तरह से समझना है जो हम आपको बताने जा रहे हैं फिर कुछ आपको उपाए भी करने होंगे जिन दोस्तों के जीवन में कुछ ना कुछ तो बात है ही आपके जिन्स वजह से आपके जीवन में जो असंतु कुछ तो कारण है कोई ना कोई तो बाधाएं है उन बाधाओं बहुत आवशक है अन्यथा किसी भी देवी देवता की कृपा या फिर किसी भी प्रकार की ग्रह दशा आपके जीवन में कोई भी परिवर्तन नहीं लेकर आप आएगी ये दोस्तों आप यकीन मानिये कि हम ज अपने जीवन को पूर्ण रूप से बदलने की क्षमता रखते हैं बस करना आपको इतना है कि चीजों को बस अच्छी तरह से समझ लेना है और उनका सही संतुलन बनाने की कोशिश करना है तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी होगी द आपका दिन शुभ हो मांदल में हो